अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का NOORANI KHABAREN में इस्तकबाल है। इस वीडियो में बात करेंगे इतिहास के सबसे अमीर आदमी की, जो कि सच्चा मुसलमान था। जी हां, मनसा मूसा। इनका एक परिचय ये भी है कि वो टिम्बकटू के राजा थे। मूसा ने माली की सल्तनत पर उस समय हुकूमत की थी जब वो खनिज पदार्थों, खासकर सोने के बहुत बड़े भंडार के मालिक हुआ करते थे। ये वो जमाना था जब पूरी दुनिया में सोने की मांग अपने चरम पर थी। उनका असली नाम मूसा कीटा प्रथम था, लेकिन तख्त पर बैठने के बाद वो मनसा कहलाए, जिसका मतलब बादशाह होता है। मूसा की सल्तनत इतनी बड़ी थी कि इसके अंतिम छोर के बारे में अंदाजा नहीं लगाया जा सकता था। आज के Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea, Burkina Faso, Mali, Niger, Chad और नाइजीरिया तब मूसा की सल्तनत का हिस्सा हुआ करते थे। मनसा मूसा ने कई मस्जिदों का निर्माण कराया, जिनमें कई आज भी मौजूद हैं। चलिए जानते हैं कि आखिर मनसा मूसा कितने दौलतमंद थे। दरअसल मनसा मूसा की दौलत का हिसाब किताब आज के वक्त के मुताबिक लगाना एक मुश्किल काम है। फिर भी एक अंदाजा है कि मनसा मूसा के पास करीब चार लाख मिलियन अमेरिकी डॉलर के बराबर की दौलत थी। भारतीय मुद्रा में ये रकम करीब ढाई लाख करोड़ रुपए बनती है और आज के समय में सबसे अमीर आदमी के पास केवल एक लाख छह हजार मिलियन अमेरिकी डॉलर की दौलत है। आइए आपको मनसा मूसा के दौर का सबसे मशहूर किस्सा बताते हैं। दरअसल मनसा मूसा के दौर की जो सबसे मशहूर कहानी है वो है उनकी मक्का यात्रा। ये तेरह सौ चौबीस की बात है। इस सफर में मनसा मूसा ने साढ़े चार हजार किलोमीटर का फासला तय किया था। किस्सा ये है कि जो लोग मनसा मूसा को देखना चाहते थे, जब वो उनके कारवां के पास पहुंचे तो हैरान रह गए। लोगों ने देखा कि मनसा मूसा के कारवां में साठ हजार लोग शामिल थे और इनमें बारह हजार तो केवल सुल्तान के निजी अनुचर यानी नौकर थे। मनसा मूसा जिस घोड़े पर सवार थे उससे आगे पाँच सौ लोगों का दस्ता चल रहा था, जिनके हाथ में सोने की छड़ी होती थी।
मनसा मूसा के ये 500 संदेश वाहक बेहतरीन रेशम का लिबास पहना करते थे। इनके अलावा इस कारवां में 80 ऊंटों का जत्था भी था, जिस पर 136 किलो सोना लदा हुआ था। कहा जाता है कि मनसा मूसा इतने उदार थे कि वो जब मिस्र की राजधानी काहिरा से गुजरे तो वहां उन्होंने गरीबों को इतना दान दे दिया कि उस इलाके में बड़े पैमाने पर महंगाई बढ़ गई। मनसा मूसा की इस यात्रा की वजह से उनकी दौलत के किस्से यूरोपीय लोगों के कानों तक पहुंचे। यूरोप से लोग सिर्फ ये देखने के लिए उनके पास आने लगे कि उनकी दौलत के बारे में जो बात कही जा रही है वो किस हद तक सच है। मनसा मूसा की दौलत की जब पुष्टि हो गई तो उस वक्त के महत्वपूर्ण नक्शे कैटलन एटलस में माली सल्तनत और उसके बादशाह का नाम अंकित किया गया। चौदहवीं सदी के कैटलन एटलस में उस वक्त की उन तमाम जगहों का वर्णन है जो यूरोपीय लोगों को मालूम थी। जी हाँ, अब आपको अंदाजा हो ही गया होगा कि मनसा मूसा के पास आज के युग में अंबानी, बिल गेट्स परिवारों से कई गुना ज्यादा दौलत थी। खैर, ऐसी ही और जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल NOORANI KHABAREN को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही और कई जानकारियां खोजते रहेंगे। खुदा हाफिज।